सो हे गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hyundai Exter SX CNG model के बारे में, जो कि Exter cng का टॉप मॉडल है। Exter में जो है CNG केवल दो ही मॉडल्स में Hyundai ने ऑफर किया है, जो कि है Exter S CNG और SX CNG। वहीं पे अगर इसकी कीमत की बात करें तो इसकी ex-showroom प्राइस है 8.97 लाख रुपीस और ऑन रोड ही आपको मिल जाएगी लगभग 10 लाख रुपीस के आसपास। आइए अब देखते हैं गाड़ी को और डिटेल में। तो ये इसका फ्रंट लुक, यहाँ पे बोनट के ऊपर आपको मिलता है Hyundai का लोगो, नीचे दी है Exter की बैजिंग और ये न्यूली डिजाइन ग्रिल आप देख सकते हो जो कि आपको मिलती है पियानो ब्लैक फिनिश में। काफ़ी अट्रैक्टिव लुक देती है गाड़ी को। DRL जो है वो आपको एच शेप में प्रोवाइड किए गए हैं और इसी के अंदर टर्न इंडिकेटर्स भी है। और ये इसके प्रोजेक्टर हैलोजन हेडलैम्प्स जो कि आपको वेन्यू की थोड़ी सी याद दिलाएंगे। नीचे की तरफ जो है आपको फ्रंट ग्रिल मिलती है, डुअल कलर में दी है ये भी। गाड़ी को जो है पूरी तरह से एसयूवी जैसा स्टांस देने की कोशिश की गई है और काफ़ी बढ़िया दिख रही है गाड़ी। बोनट का लुक आप देख सकते हो। यहाँ पे दिए हैं दो वाइपर्स, दो वॉशर्स के साथ और हमेशा की तरह लेफ्ट साइड में आपको मिलेगा CNG का स्टिकर। ये इसका रूफ, यहाँ पे सनरूफ का ऑप्शन भी अवेलेबल है। ए पिलर दिया है पूरा ब्लैक कलर में। टर्न इंडिकेटर जो है आपको ORVM के अंदर ही इनकलकेटेड मिलेंगे। ब्लैक कलर की साइड क्लैडिंग भी दी है जो अगेन एक स्पोर्टी लुक प्रोवाइड करती है इस गाड़ी को। Exter में आपको 15 इंचेस के हाइपर स्टाइल व्हील्स मिलते हैं। एलॉय का ऑप्शन सिर्फ टॉप मॉडल्स में मिलेगा और इनकी टायर साइज़ है one seventy five by sixty five R fifteen की। गाड़ी में आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा वन एटी फाइव एम एम का और व्हील बेस दिया है two four five zero M M का, जो कि सिमिलर है ओरा और नियोस जैसा। ये गाड़ी की साइड प्रोफाइल, बैक साइड में आप यहाँ पे देख सकते हो थोड़ी सी ब्लैक पियानो फिनिशिंग दी है और इसके ऊपर जो है थोड़ी सी डिज़ाइनिंग है। ऊपर की तरफ आपको रूफ रेल्स भी मिलती है जो कि फुल्ली फंक्शनल है और ये भी आपको ब्लैक पियानो फिनिशिंग में ही मिलेगी। चलिए अब देखते हैं इस गाड़ी के रियर प्रोफाइल को। तो ये आप देख सकते हो गाड़ी की रियर प्रोफाइल। रूफ के ऊपर जो है आपको शार्क फिन एंटीना मिलता है, ये भी दिया है ब्लैक पियानो फिनिश में। यहाँ पे दिया है हाई माउंट स्टॉप लैम्प, साथ ही में डीफॉगर भी प्रोवाइड किया गया है और लेफ्ट साइड में दिया है CNG का स्टिकर। वाइपर वॉशर रियर में आपको नहीं मिलेगा। बीच में दिया है Hyundai का लोगो। इसके अलावा बैक साइड में भी आपको पियानो ब्लैक फिनिश में ये स्ट्राइप मिलती है। एच शेप में दिए है एलईडी टेल लैम्प्स, नीचे की तरफ है Exter की बैजिंग, दूसरी तरफ मिलेगी SX की बैजिंग। साथ ही में यहाँ पे रियर पार्किंग सेंसर्स आपको मिलते हैं। टोटल दो सेंसर्स दिए हैं और रिफ्लेक्टर्स भी है। डुअल टोन में रियर बम्पर दिया है सिल्वर और ब्लैक फिनिश में। Suspension सेटअप की अगर बात करें तो फ्रंट में दिया है McPherson strut और रियर में है couple torsion beam axle. Front में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक्स ऑफर किए गए हैं।
आइए इसका बूट ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक टेल गेट रिलीज का ऑप्शन मिलता है। इसी के साइड में लगा है इसका रियर पार्किंग कैमरा और ये इसका पार्सल ट्रे आप देख सकते हो। टोटल 391 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है, लेकिन सीएनजी के टैंक की वजह से वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पे जो है ऑलमोस्ट इतना सा स्पेस आपके लिए बचेगा, जिसको आप कंपेयर कर सकते हो नियोस के साथ। नियोस में सीएनजी के साथ जितना स्पेस आपको मिलता है उतना ही आपको यहाँ पे भी मिलेगा। यहाँ पे ट्रायंगल और इसकी टूल किट रखी है और नीचे रखा है इसका स्पेयर व्हील। इसके अलावा अगर आपको बूट स्पेस को इंक्रीज करना है तो आप रियर सीट को बेंच फोल्ड कर सकते हो। यहाँ पे सीएनजी का जो सिलेंडर है वो आपको मिलता है 60 लीटर वाटर फिलिंग कैपेसिटी के साथ। तो इसमें आप 8 से 9 किलो तक की गैस बड़े ही आराम से भर पाओगे। साथ ही में ऊपर की तरफ जो है ग्रैब हैंडल दिया है बूट लीड को क्लोज करने के लिए। इसके अलावा 6 एयर बैग्स के बारे में भी मेंशन किया हुआ है, जो कि स्टैंडर्ड है across all variants of Exter. ये गाड़ी की साइड प्रोफाइल आप देख सकते हो। चलिए इसके डायमेंशंस को एक बार देख लेते हैं। तो इसकी लेंथ है 3.8 मीटर्स की, विड्थ है 1.7 मीटर्स और हाइट है 1.6 मीटर्स की। तो यहाँ पे देखा जाए तो गाड़ी के अगर हाइट को हम छोड़ दें तो बाकी के जो पूरे के पूरे डायमेंशंस है वो मिलते जुलते हैं ग्रैंड आई टेन नियोस के साथ। गाड़ी में 37 लीटर का फ्यूल टैंक दिया है, तो आप 37 लीटर्स तक जो है फ्यूल इसमें भर सकते हो। और यहीं पे जो है सीएनजी का भी नोजल दिया है, तो यहीं से आप इसमें सीएनजी भी भर पाओगे। गाड़ी के साथ आपको टोटल दो कीज़ मिलती है, एक नॉर्मल की है और एक रिमोट की। रिमोट की के ऊपर आपको लॉक, अनलॉक और बूट लीड को ओपन करने के लिए ऑप्शन मिलते हैं। चलिए अब गाड़ी के अंदर चलते हैं। तो ये इसके डैशबोर्ड का लुक आप देख सकते हो। पूरा आपको सिंगल टोन में ही डैशबोर्ड दिया है ब्लैक कलर में। और ये इसके डोर का लुक, तो यहाँ पे है इसका ORVM, अंदर की तरफ आपको मिलेगा डोर लीवर। बाकी ORVM को फोल्ड करने के लिए ऑप्शंस है लॉक अनलॉक और चारों पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स दिए हैं driver side auto down option के साथ। नीचे है बॉटल होल्डर, स्पीकर ग्रिल, यहाँ से आप इंजन बे को ओपन कर सकते हो। ये इसके पेडल्स का लुक, डेड पेडल का ऑप्शन भी अवेलेबल है। सीट को आप फॉरवर्ड और बैकवर्ड मैन्युअली एडजस्ट कर पाओगे। यहाँ पे जो है सीट में आपको बैक एडजस्ट के साथ साथ हाइट एडजस्ट का ऑप्शन भी मिलेगा। फैब्रिक अपॉल्स्ट्री आपको मिलती है। सीट्स काफ़ी कुशनी है इसकी। फ्रंट में आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलेंगे और ये इसकी 360 डिग्री रोटेटेबल एसी वेंट जो कि कॉम्प्लीमेंट करती है इसके आउटसाइड कलर को। यहाँ पे दिया है traction control system, petrol to CNG fuel converter और headlamp beam adjuster. Fully digital instrument cluster आपको मिलता है, जैसा कि आपने वर्ना में भी पहले देखा होगा। तो ये शो करेगा दो trip meters, average fuel consumption, average speed, distance to empty और low fuel and door ajar warning जैसे फीचर्स। यहाँ पे जो है लेफ्ट साइड में आप देख सकते हो पेट्रोल का फ्यूल गॉज दिया है फुल्ली डिजिटल, और राइट साइड में दिया है सीएनजी का फ्यूल गॉज।
और ये इसका स्टीयरिंग व्हील, हालांकि फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील आपको ऑफर नहीं किया गया है। इसको जो है आप रेक के लिए एडजस्ट कर सकते हो, लेकिन रीच एडजस्टमेंट्स नहीं दी है। होल्ड करने के लिए Hyundai के स्टीयरिंग व्हील्स काफ़ी अच्छे होते हैं। सिल्वर फिनिशिंग में नीचे की तरफ आपको ये डिज़ाइन मिलेगी। इस तरफ दिए हैं पूरे मीडिया और इंफोटेनमेंट सिस्टम के कंट्रोल्स। यही से आप वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज और वॉइस नेविगेशन कर सकते हो। बीच में है Hyundai का लोगो, इस तरफ है आपके MID के कंट्रोल्स। राइट साइड में दिए हैं लाइट और इंडिकेटर के कंट्रोल्स और लेफ्ट साइड में दिए हैं वाइपर और वॉशर के कंट्रोल्स। साथ ही में जो 8 इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है उसमें कोई भी चेंज नहीं किया गया है, ये पुराना वाला ही है। टॉप मॉडल में जो है आपको इससे बेटर क्वालिटी का टच स्क्रीन मिलेगा। तो यहाँ पे जो है आप Android Auto, Apple CarPlay wired connect कर सकते हो। ब्लूटूथ, ऑक्स और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स को भी ये सपोर्ट करेगा। नीचे दी है एसी वेंट, बीच में दिया है हजार्ड लाइट का स्विच और ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको इस गाड़ी में ऑफर किया गया है, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है। नीचे दिया है चार्जिंग के लिए एक टाइप सी पोर्ट, बीच में है 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट और एक यूएसबी सॉकेट भी दिया है। यूटिलिटी स्पेस, ये 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स, यहाँ पे दिए हैं दो बॉटल होल्डर्स और हैंड ब्रेक दिया है पियानो ब्लैक टिप के साथ। साथ ही में कॉइन्स के लिए थोड़ी बहुत जगह है। गाड़ी का जो स्पेस मैनेजमेंट है वो काफ़ी बढ़िया है। ग्लव बॉक्स में आपको डिसेंट सा स्पेस मिलता है। यहाँ पे आप मोबाइल वगैरह रख सकते हो। ट्राई एरो शेप में आपको डैशबोर्ड के ऊपर डिज़ाइन दी गई है। ये ग्रैब हैंडल, ऊपर आपको मिलेगा सनरूफ। को ड्राइवर साइड सनवाइजर में जो है आपको वैनिटी मिरर का ऑप्शन दिया है और यहाँ पे आपको मिलेगा डे नाइट एडजस्टेबल IRVM। यहाँ से आप इसके केबिन लैम्प को ऑन ऑफ कर सकते हो। बैक साइड के लिए अलग से केबिन लैम्प आपको मिलेगा। सनरूफ भी मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक माइक भी अवेलेबल है ब्लूटूथ कॉलिंग के लिए। ड्राइवर साइड सनवाइजर में जो है आपको सिर्फ टिकट होल्डर मिलता है, वैनिटी मिरर यहाँ पे नहीं दिया है। चलिए अब चलते हैं गाड़ी के बैक सीट पर। तो बैक साइड का इसका जो सीट है वो काफ़ी कुशनी है। बैक साइड में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं और ये इसके रियर डोर का लुक। तो यहाँ पे जो आपको डोर लीवर मिलता है, नीचे पावर विंडो का कंट्रोल है, साथ ही में चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी आपको मिलेगा। तो यहाँ से आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हो। नीचे बॉटल होल्डर है, स्पीकर ग्रिल है। चलिए गाड़ी के अंदर चलते हैं। तो मेरी जो हाइट है वो है 5 फीट 8 इंचेस और यहाँ पे मुझे जो लेग रूम मिल रहा है वो काफ़ी अच्छा है। हेडरूम भी बहुत बढ़िया है। ये रियर एसी वेंट्स, नीचे की तरफ आपको एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिलता है। तो यहाँ से जो है आप अपना मोबाइल वगैरह चार्ज कर सकते हो। नीचे की तरफ जो हम्प है वो बहुत बड़ा नहीं है, तो तीन लोगों को जो है यहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली है। और ये सामने के डोर का लुक, ऊपर आपको मिलेगा ग्रैब हैंडल।
थ्री पॉइंट सीट बेल्ट आपको मिल जाती है। यही से जो है आप इसके पार्सल ट्रे को भी एक्सेस कर पाओगे। रियर में कोई भी आर्मरेस्ट आपको प्रोवाइड नहीं किया गया है। और ये इसके बैक सीट से इसके डैशबोर्ड का लुक काफ़ी शानदार दिखाई देती है गाड़ी। चलिए बात करते हैं गाड़ी के सेफ्टी की। तो सेफ्टी में जो है सिक्स एयर बैग स्टैंडर्ड कर दी गई है across all variants of Exter. इसके अलावा आपको मिल जाती है seat belt warning, over speed warning, TPMS, ABS, EBD, electronic stability control, traction control system, hill assist, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock, day night rear view mirror, seat belt warning, seat belt with pretensioners and force limiters, child safety lock, central locking, engine immobiliser और रियर पार्किंग सेंसर्स और कैमरा जैसे सेफ्टी फीचर्स। चलिए अब बात करते हैं गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन की। तो इसमें आपको मिलता है 1.2 लीटर फोर सिलेंडर Kappa petrol plus CNG bi fuel engine, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 81 bhp की 6000 rpm पे, और आपको मैक्सिमम टॉर्क मिलता है 113 न्यूटन मीटर का 4000 rpm पे। माइलेज की अगर बात करें तो पेट्रोल पे आपको मिलेगा 19.4 किलोमीटर पर लीटर तक का माइलेज और सीएनजी पे आपको मिल जाएगा 28 किलोमीटर पर किलो तक का माइलेज। Transmission की अगर बात करें तो ये अवेलेबल है फाइव स्पीड मैनुअल Transmission के साथ, और जब भी आप कोई भी गाड़ी सीएनजी में परचेस करते हो तो वो ऑटोमेटिक में आपको नहीं मिलेगी, आपको वो मैनुअल में ही लेनी पड़ेगी। तो दोस्तों बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। Thanks for watching the video.